नमस्कार, आपके साथ मैं स्मिता शर्मा हूं और हमारी खास पेशकश में ibn7 के सभी दर्शकों का स्वागत है। दो दिन के Nepal दौरे पर गए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज Nepal की संसद को संबोधित किया। करीब एक घंटे के उनके भाषण में साफ नजर आया कि मोदी Nepal के लोगों का दिल जीतना चाहते हैं। दोनों देशों के रिश्तों को सुधारने के लिए मोदी ने एक मंत्र भी दिया, HIT, यानी कि हाईवे, इंफॉर्मेशन और साथ ही साथ ट्रांसमिशन। मोदी ने Nepal को एक बिलियन डॉलर की मदद का भी ऐलान किया। सत्रह साल बाद द्विपक्षीय बातचीत के लिए किसी भी भारतीय प्रधानमंत्री की पहली यात्रा है। मोदी की यात्रा का मकसद चीन Nepal के रिश्तों की मजबूरी, बिजली परियोजनाओं के लिए भारत की जरूरत, इन सभी पर हम इस खास कार्यक्रम में चर्चा करेंगे। लेकिन पहले देखिए काठमांडू से हमारे national affairs editor Bhupendra Chaubey की ये रिपोर्ट।
आपकी संसद में मैं पहला मेहमान हूं जिसको आपने बुलाया है और संबोधन करने का अवसर दिया है। जन जन के मन के
Nepal के लिए एक ऐतिहासिक अवसर था। सत्रह साल बाद भारत का प्रधानमंत्री काठमांडू में मौजूद था द्विपक्षीय दौरे के लिए और पहली बार Nepal की संविधान सभा यानी संसद को एक भारतीय प्रधानमंत्री संबोधित कर रहा था।
निगोश के हम एक ही सांस और इसलिए और जब मैं काशी का प्रतिनिधि बनकर
प्रधानमंत्री मोदी ने संसद के सदस्यों को निराश भी नहीं किया। नेपाली भाषा में अपने भाषण की शुरुआत कर मोदी ने गुरखाओं की शहादत से लेकर गौतम बुद्ध तक का जिक्र किया।
नेपाली का रक्त
संविधान निर्माण की जद्दोजहद में जुटे Nepal के सियासतदानों से कहा कि एक ऐतिहासिक मौका है जिस पर पूरी दुनिया की नजरें हैं।
भारत के गोदी में पढ़ने वाले बहादुर, मैं उन सबका अभिनंदन करता हूं जो युद्ध से बुद्ध की ओर प्रयाण किया है और इस सदन में आपकी मौजूदगी युद्ध से बुद्ध की तरफ की आपकी यात्रा का अनुमोदन करती है और इसलिए मैं आपको बधाई देने आया हूं। के काम में
मोदी ने आश्वस्त किया कि भारत Nepal के अंदरूनी मामलों में दखलंदाजी नहीं करेगा। गौरतलब है कि Nepal में एक बड़ा धड़ा भारत पर समानांतर सरकार चलाने का आरोप लगाता है।
ऐसा गुलदस्ता हमारा काम आपके काम में दखल करने का नहीं है। भारत का तो काम आप जो संकल्प करें, आप जो दिशा चुने, उसमें हम अगर काम आ सकते हैं तो काम आना यही हमारा संकल्प।
हिमालय के गोद में बसे अपने पड़ोसी मुल्क के साथ सांस्कृतिक और भौगोलिक नजदीकियों का हवाला देकर नरेंद्र मोदी ने कहा कि कोसी की बाढ़ में सरकार भारत और Nepal दोनों ओर समान रूप से मदद पहुंचा रही है।
संविधान निर्माता ऐसा गुलदस्ता बनाएंगे आने वाले कल को बहुत गहराई से देख सकता है, वही ऋषि
वहीं काठमांडू को यह भरोसा भी दिया कि नई दिल्ली की मंशा Nepal के प्राकृतिक संसाधनों का मुफ्त शोषण की नहीं है।
का निर्माण। Nepal पानी की शक्ति का ऐसा धनी है कि बिजली के माध्यम से आज भी हिंदुस्तान का अंधेरा दूर कर सकता है। और हम बिजली मुफ्त में नहीं चाहते, हम खरीदना चाहते हैं।
हम आपका पानी भी ले जाना नहीं चाहते। इसी
मोदी ने कई सपने दिखाए, कहा कि वो Nepal को HIT करना चाहते हैं, यानी हाईवे, इंफॉर्मेशन और ट्रांसमिशन को बेहतर बनाना चाहते हैं। दोनों देशों के बीच संचार को सस्ता और स्वास्थ्य क्षेत्र को बेहतर बनाने के लिए मोदी ने सार्क सैटेलाइट की बात भी दोहराई।
युद्ध और बुद्ध, शस्त्र और शास्त्र, पानी और जवानी। नरेंद्र मोदी के आज Nepal के भाषण में पोएट्री की कोई कमी नहीं थी। वक्त है लेकिन अब प्रोज का, और देखना यही है कि नरेंद्र मोदी जी प्रोज में आखिरकार क्या करते हैं।
बानेश्वर में संसद को संबोधित करने के पहले सिंह दरबार में PM मोदी की Nepal के प्रधानमंत्री सुशील कोइराला से आधिकारिक बातचीत हुई। मुलाकात के बाद विद्युत समझौता और ऊपरी महाकाली प्रोजेक्ट डेवलपमेंट समझौते पर तो हस्ताक्षर नहीं हुए, लेकिन तीन अन्य एमओयूज पर सहमति बनी। भारत Nepal को उसके प्राथमिकताओं के आधार पर आने वाले वक्त में दस हजार करोड़ रुपयों का कर्ज भी देगा। काठमांडू में भूपेंद्र चौबे के साथ स्मिता शर्मा, दिल्ली, ibn7. तो कई जो है आज खास लम्हे देखने को मिले काठमांडू में। ऐसे में भारत Nepal संबंधों को अब किस तरीके से आंका जाए, इसी पर चर्चा करने के लिए इस खास कार्यक्रम में हमारे साथ एक विशेष पैनल मौजूद है। Nepal में भारत के राजदूत रहे के वी राजन साहब, एम्बेसडर राजन हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। वहीं स्तंभकार पुष्पेश पंत, बीजेपी के संबित पात्रा भी स्टूडियो में मेरे साथ जुड़े हैं। पूर्व राजनयिक साहब जो कि खास करके Nepal की नब्ज को बहुत बखूबी समझते हैं, प्रोफेसर एस डी मुनि हमारे साथ दिल्ली से जुड़े हैं और एनसीपी के महासचिव प्रोफेसर डीपी त्रिपाठी, इनका भी बहुत करीबी संबंध रहा है Nepal के साथ, ये भी हमारे साथ यहाँ पर जुड़े हैं। सबसे पहले प्रोफेसर एस डी मुनि, अगर मैं आपसे शुरू कर सकूं, आप Nepal को बखूबी समझते हैं और अभी आपने आर्टिकल लिखा था हाल में जिसमें आपने यही कहा था कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को ट्रस्ट डेफिसिट जो है उससे दूर करना होगा Nepal के साथ में, क्या वो कामयाब होते हुए नजर आए अपने हिट फॉर्मूले के साथ?
उन्होंने बहुत अच्छी कोशिश की है इसमें। आ, कुछ वादे उन्होंने ऐसे किए हैं जो एक तरह से क्रियान्वयन होने वाले हैं, लेकिन बहुत सारे दूसरे जो वादे हैं वो क्रियान्वयन होने पर ही पता लगेगा कि वो विश्वास जीत पाए हैं या नहीं जीत पाए हैं।
हम्म।
लेकिन कुल मिलाकर जो उन, उनका भाषण था और जो प्रयास है उससे साफ दिखता है कि उस तरफ उन्होंने ठोस कदम उड़ाने उठाने की बात सोची है।
एम्बेसडर राजन, क्या तमाम प्रतीकात्मकताओं की कोई कमी नजर नहीं आई कि वो भले ही नेपाली भाषा में बात करने की बात हो, काठमांडू की सड़कों पर लोगों से हैंडशेक करने की बात हो, सिंबोलिज्म काफी हाई था आज पहले दिन?
सिंबॉलिज्म हाई था, लेकिन इसके साथ ही मेरे ख्याल से एक बहुत आ, आ, एक बहुत अच्छी आ, तरीके से उन्होंने कई सिग्नल्स दिए हैं। एक तो प्रगति के बारे में कि प्रगति और विकास उनका असली प्रायोरिटी है, और इसमें Nepal ये इस बारे में Nepal में बहुत इंटरेस्ट है, क्योंकि पिछले दस दस सालों से हम देख रहे हैं कि हर इलेक्शन में जो आम जनता चाहती है वो यही है, डेवलपमेंट और विकास।
हम्म। हम्म।
तो वो एक बहुत अच्छा जेस्चर था। दूसरे तरीके से उन्होंने ये पार्लियामेंट स्पीच में बराबरी की Nepal को एक सेंस ऑफ इक्वालिटी भी देने की कोशिश की है और नॉन इंटरफेरेंस का जो उन्होंने एश्योरेंस दिया है उसका भी बहुत अच्छा असर होगा।
हम्म। जी। ये
फाइनली वो जो सेल्फ रिस्पेक्ट, Nepal का सेल्फ एस्टीम जो है उसको बढ़ाने के लिए उन्होंने काफ़ी कुछ कहा, सबको याद दिलाया कि Nepal ने Nepal काफ़ी अचीव किया है अभी तक और ये कंस्टिट्यूएंट असेंबली का जो काम है उससे काफ़ी इम्पोर्टेंस रहेगा, बहुत इम्पोर्टेंस रहेगा।
हम्म। वो तमाम बिंदुओं को उन्होंने जरूर छुआ। डीपी त्रिपाठी साहब, आप यूपीए के सहयोगी रहे हैं, आपको लगता है कि क्या पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह ने एक मौका गंवाया पिछले कुछ सालों में? हालांकि 2006 में वो भी प्रोटोकॉल तोड़कर एयरपोर्ट पहुंचे थे जीपी कोइराला साहब को रिसीव करने के लिए, लेकिन उससे ज्यादा कुछ होता हुआ दिखा नहीं। आज नरेंद्र मोदी ने क्या एक नए रिश्तों की शुरुआत की, आपको ऐसा लगता है?
देखिए, जो काम हमारी सरकार को करना चाहिए था बहुत पहले, हम इतनी बार कहते थे कि द्विपक्षीय दौरा प्रधानमंत्री का होना चाहिए। आप इस सत्रह वर्ष में देखेगा तो चीन के दो प्रधानमंत्री Nepal जा चुके और भारत के प्रधानमंत्री को सत्तर वर्ष लगा, तेईस वर्ष लगा ज्वाइंट कमीशन संयुक्त आयोग की बैठक करने में।
हम्म।
तो भारत की विदेश मंत्री श्रीमती सुषमा स्वराज ने तेईस वर्ष बाद संयुक्त आयोग की बैठक करके बहुत सराहनीय काम किया।
हम्म।
तो ये जो प्रोफेसर एस डी मुनि कहते हैं विश्वास बनाने की बात करना, विश्वास बहाल करने की बात करना, ये बहुत महत्वपूर्ण होता है।
हम्म।
और आज जो आप कह रही थी कि सिंबलिज्म हाई है कि क्या था, जो आप एम्बेसडर राजन से पूछ रही थी, तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बहुत अच्छा काम किया है जो सत्रह वर्ष बाद उसे तोड़कर, और ये भी कह दिया आज कि अब सत्रह साल नहीं लगेगा, मैं कुछ ही महीनों में फिर आ रहा हूं, सार्क के अधिवेशन में, सम्मेलन में भाग लेने फिर आ रहा हूं।
हम्म। मतलब
ये भाषण अगर आप देखेंगी तो बहुत भावना प्रधान है, इमोशंस बहुत है इसमें।
तो मतलब हाँ।
और ये भाषण भारत का प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी जैसा प्रधानमंत्री सिर्फ Nepal में ही दे सकता था और कहीं ये भाषण संभव ही नहीं है।
हम्म।
ये बड़ी महत्वपूर्ण बात है क्योंकि सांस्कृतिक परंपरा,
मतलब त्रिपाठी त्रिपाठी साहब, मतलब आप त्रिपाठी साहब मतलब आप मान रहे हैं कि कम से कम Nepal के मोर्चे पर जो है एनडीए की सरकार ज्यादा HIT नजर आ रही है यूपीए सरकार से?
बिल्कुल बिल्कुल, जो जो सही बात है वो कहना पड़ेगा। Nepal पर हम सभी की इच्छाओं को इस सरकार ने और प्रधानमंत्री मोदी ने पूरा किया है। ये रास्ता और आगे बढ़े।
हम्म।
सबसे महत्वपूर्ण बात जो की है नरेंद्र मोदी ने अपने भाषण में, एक एक वाक्य में सारी शंकाओं को दूर कर दिया।
हम्म।
उन्होंने कहा कि हम आपके संघीय लोकतांत्रिक गणतंत्र का, फेडरल डेमोक्रेटिक रिपब्लिक का पूरा सम्मान करते हैं। तो जो हिंदुस्तान में लोग तमाम तरह की शंकाएं व्यक्त कर रहे थे और Nepal में कि साहब वो हिंदू राज्य की तरफ जाएंगे, ये करेंगे, वो करेंगे, उसे उन्होंने बिल्कुल स्पष्ट कर दिया।
हम्म।
और सबसे बड़ी बात है कि सार्वभौम राष्ट्र Nepal के स्वाभिमान को उन्होंने पूरी तरह से महिमा मंडित किया है, गौरवान्वित किया है।
हम्म। जी। चलिए।
और ये जो नीति है कि हस्तक्षेप नहीं सहयोग, ये भारत की नीति होगी।
हम्म।
ये बहुत ही अच्छी बात है, बहुत अच्छी शुरुआत है और इससे दोनों देशों के संबंध बहुत मजबूत होंगे।
सर, बातें तो बहुत अच्छी हुई हैं, लेकिन पुष्पेश पंत जी, Nepal में एक बहुत पुराने पुरानी एक कहावत है, वो कहते हैं कि भारत प्रॉमिसेस करता है, डिलीवर चीन करता है। क्या अब इन बातों को जो है उसी तरीके से एक इसके साथ आंकने की जरूरत है?
नहीं, देखिए मुझे लगता है कि बहुत, देखिए मुझे लगता है बागमती में और महाकाली में बहुत ज़्यादा पानी बह चुका है इस पुराने मुहावरे से आज तक।
हम्म।
और ये भी बड़ी पुरानी कहावत है कि Nepal वो जिमीकंद है जो दो बड़ी चट्टानों के बीच में उगता रहा है, पनपता रहा है। तो दोनों चट्टानें या तो उसे बाधित करती हैं या उसके लिए बराबर संरक्षण प्रदान करती हैं। आज मोदी जी के भाषण में ये तर्क भी बिल्कुल स्पष्ट था कि भारत जो सहायता, अनुदान, ऋण राशि Nepal को दे रहा है वो Nepal उसे अपनी इच्छा अनुसार खर्च कर सकता है।
हम्म। हम्म।
और अब उसको यदि वो अपनी इच्छा अनुसार इंफ्रास्ट्रक्चर पर, हाइड्रोइलेक्ट्रिकल प्रोजेक्ट्स पर खर्च करता है तो भारत की तरफ से इसमें कोई संकोच नहीं होगा कि यदि चीन की मदद उनसे कुछ मिलती है नहीं मिलती।
हम्म। मतलब वो भारत उनके लिए डायरेक्शन नहीं तय कर रहा है कि आपको इसी में इन्वेस्ट करना है, उनको वो एक स्पेस दे रहा है।
देखिए देखिए मुझे हाँ देखिए मैं मैं एक छोटी बात और जोड़ना चाहूँगा कि भूपेन ने जो काठमांडू से रिपोर्ट भेजी थी उसमें प्रोज और पोएट्री का जिक्र किया था।
हम्म।
मुझे लगता है कि ये भी एक ऐसी डायकॉटमी है जिससे मुक्त होने की जरूरत है कि प्रोज और पोएट्री में कोई ऐसा द्वंद्व नहीं है।
हम्म।
लोग कहते हैं कि प्रोज इज पोएट्री रिफ्यूज्ड, तो मुझे लगता है कि जो कविता होती है वो दिल को छूती है और विश्वास जीत के और जीते रखने की जो बात होती है कि वादे जब पूरे होंगे तब पूरे होंगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
अब तक रोकड़ा तो बहुत बटा है मगर उससे कोई दिल आप किसी का Nepal में जीत नहीं पाए हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
जो त्रिपाठी जी बात कर रहे थे कि यदि आप नेपालियों को उनके आत्मसम्मान की बात देते हैं और उससे बड़े आत्मसम्मान की बात क्या होती है, उन्होंने कहा एक वाक्य और बड़ा रोचक था, विचारोत्तेजक भी, कि Nepal भारत का अंधेरा दूर करेगा।
हम्म।
तो आपके मन में आज ये अहंकार का भाव नहीं कि आप उनका अंधेरा दूर कर रहे हैं।
हम्म। हम्म।
तो सहयोग की विश्वसनीयता, और मुझे लगता है एक बात और याद रखें कि जिस गर्म जोशी से उन्होंने वो भाषण दिया है, और त्रिपाठी जी का दूसरा वाक्य भी बहुत सुंदर है कि ये भाषण शायद सिवाय Nepal के कहीं दिया नहीं जा सकता, क्योंकि Nepal और भारत दो जिस्म मगर एक जान है, दोनों संप्रभु राष्ट्र हैं।
हम्म। हम्म। बिल्कुल। हम्म। हम्म।
तो मोदी जी ने संप्रभुता का आदर किया, संघीय गणराज्य जनतंत्र का आदर किया और ये स्वीकार किया कि भारत भी कुछ मामले में ग्रहण कर सकता है अ, शस्त्र छोड़ना और शास्त्र।
हम्म। गणतंत्र लोग। हम्म। हम्म। कि एक, एक आप कई जगहों पर जो है Nepal को एक बराबरी के साथ जो है डील कर सकते हैं। संबित, एक तो जो डीपी त्रिपाठी जी ने कही निश्चित रूप से आपके लिए बहुत मुस्कुराहट की वजह होंगी, और कंग्रेचुलेट भी करूंगी नरेंद्र मोदी ने जिस तरीके से पहले नेपाली में अपनी भाषण का शुरुआत किया और उसके बाद hindi में आए। अब यहाँ आपको लगता है कि आपकी ये जो एक मोमेंटम गैदर किया है, सुशील कोइराला जी उनके शपथ ग्रहण समारोह में भी आए थे, ये मोमेंटम आगे भी बना रहेगा?
देखिए, पैनल में जो मेरे साथ है सब मेरे से बड़े हैं, बहुत अग्रज हैं और बहुत ज्ञानी हैं। मुस्कुराने का कारण उनका ज्ञान तो है ही, मगर सबसे बड़ा मुस्कुराने का कारण है कि सत्रह वर्ष बाद जो प्रूडेंस नरेंद्र मोदी जी ने दिखाया कि किस प्रकार से Nepal एक अभिन्न अंग है हिंदुस्तान के डिप्लोमेटिक रिलेशंस का, और हम कहीं ना कहीं पीछे हट रहे थे, और बहुत अच्छे तरीके से मैं तो कहूँगा कि चार एस के समा, समावेश को मैंने देखा आज, एक स्पॉन्टेनिटी।
हम्म।
आप देखिए, ना कागज था ना कलम था, बस मोदी थे और मोदी के सामने पूरा संविधान भवन था, और जिस स्पॉन्टेनिटी के साथ वो इस विषय को रख रहे थे, मैं तो रेफर कर रहा था कि मोदी Prime Minister बने उससे पहले ही उनके मन में Nepal के लिए प्यार था। एक जीत बहादुर को पाल के यहां तक बड़ा कर देना और उसको उंगली पकड़ा के वो सोलह साल पहले स्कूल ले गए थे और आज उसके कंधे को पकड़ के वो उसके मूल देश में ले जाते हैं, एक सोशल मैसेज देते हैं।
हम्म।
तो स्पॉन्टेनिटी, सोशल मैसेज, स्पिरिचुअलिटी देखिए, कॉन्स्टिट्यूशन को लेकर जिस प्रकार से एक आध्यात्मिक शक्ति का उन्होंने निर्माण किया कि ऋषि मन होना चाहिए, एक तरह से बहुत सटल मैसेज दिया कि देखिए डिफरेंसेस आपके यहाँ हो सकता है, मोनार्की का हो सकता है, डेमोक्रेसी का हो सकता है, माओइज्म का हो सकता है, आपके तराई के इलाके का हो सकता है, मगर at the end of the day आप सब ऋषि मन के साथ कि ये सौ वर्षों दो वर्षों के बाद भी आपका जो कॉन्स्टिट्यूशन रहेगा वो Nepal को और पूरे संसार को इकट्ठा करेगा, संसार को मैसेज भेजेगा, उसके साथ बनाए स्पिरिच और स्ट्रेटजी, द फोर्थ एस जो है वो स्ट्रेटजी भी था इसमें।
हम्म। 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 तो हम्म।
देखिए किस प्रकार से चाइना का बढ़ता हुआ वेग Nepal में और किस प्रकार से दस हजार करोड़ रुप, नेपाली रुपए का वहां अपने अपने इच्छा से खर्च करने की जो बात कही गई है।
हम्म। इस बिल्कुल, इस स्ट्रैटेजी के बात को अगर प्रोफेसर एस डी मुनि आप थोड़ा सा और इलैबोरेट कर सके, आपको लगता है कि यहाँ पर यह जरूरी भी हो गया था कि हम बार बार जिस तरीके से बात करते हैं कि Nepal एक वक्त था जब भारत सबसे ज्यादा इन्फ्लुएंस करने वाला देश जरूर था, लेकिन चीन के साथ भी अगर कुछ नजदीकियां बढ़ी हैं तो जरूरी है कि भारत जो है Nepal पर बाकायदा ध्यान दे।
देखिए, सीधी बात यह है कि मोदी जी ने सीधा नाम न चीन का लिया न सामरिक मुद्दों का लिया, और ये नहीं करके उन्होंने बहुत अच्छा किया, मैं ये मानता हूँ। जहाँ तक चीन का प्रश्न है, चीन दक्षिण एशिया में आएगा, इसका प्रभाव बढ़ेगा, इसकी उपस्थिति बढ़ेगी और उसके बहुत सारे कारण हैं।
हम्म।
सबसे बड़ा कारण तो ये है कि चीन की अपनी ज़रूरतें हैं। अगर उसे तिब्बत को और सिंचियांग को स्टेबलाइज करना है तो दक्षिण एशिया के देशों को मनाना पड़ेगा। दूसरी तरफ जो दक्षिण एशिया के एक पॉइंट दो, एक पॉइंट छः बिलियन लोग हैं वो बढ़ रहे हैं और वो बहुत बड़ा मार्केट है।
हम्म।
अगर उस मार्केट को चीन को इस्तेमाल करना है तो वो दक्षिण एशिया में आएगा। इसलिए हिंदुस्तान चीन को विश अवे नहीं कर सकता है, चाहे वो Nepal हो चाहे दक्षिण एशिया का कोई दूसरा शहर, दूसरा देश हो।
हम्म।
हमें चीन से कोप करने के लिए उसका आकलन करने के लिए, उससे जूझने के लिए अपनी एक रणनीति तैयार करनी पड़ेगी।
जी।
और मैं समझता हूं ये मोदी जी के सामने सिर्फ Nepal में ही नहीं, सारे दक्षिण एशिया में बहुत बड़ी चुनौती है। अब वो चुनौती कैसे निपटी है उसको देखना है। एक बात और छोटी सी बता दूं
हम्म।
कि जहां तक मोदी जी का इनिशिएटिव है उसको हम सभी अप्रिशिएट करते हैं, लेकिन बात आगे तब बढ़ेगी जब Nepal भी राजनीतिक दृष्टिकोण से ये एक सहमति बनाएगा कि भारत के साथ उसको कैसे संबंध रखने हैं।
बिल्कुल सर।
उसमें बहुत सारे ऐसे तबके हैं जो हमेशा हिंदुस्तान से कहीं ना कहीं नाराज रहते हैं।
हम्म। बिल्कुल प्रोफेसर मुनि, इनफैक्ट ताली जो है वो एक हाथ से नहीं बजती है और इसी मुद्दे पर हम चर्चा को आगे बढ़ाएंगे। या Nepal के संविधान सभा को आज पहली बार जो है किसी भारतीय प्रधानमंत्री ने संबोधित किया और नरेंद्र मोदी के उसी भाषण पर, उनके Nepal दौरे पर हम खास चर्चा कर रहे हैं। डीपी त्रिपाठी जी, ब्रेक के पहले जिस तरीके से प्रोफेसर एस डी मुनि कह रहे थे कि चुनौतियां कई सारी हैं और Nepal को भी जो है कुछ कदम आगे बढ़ाना होगा। आमतौर पर सुनने को मिलता है कि 1950 की संधि को लेकर Nepal को दिक्कतें हैं, वो इसकी समीक्षा करवाना चाहता है। क्या आपको लगता है कि नरेंद्र मोदी के इस दौरे के बाद Nepal का भी नजरिया जो है भारत को लेकर, क्या वो भी बदलेगा?
ऐसा है कि प्रोफेसर एस डी मुनि और यहाँ बैठे हुए पुष्पेश पंत, एम्बेसडर राजन और पात्रा, सबको ये पता होगा, मुनि साहब ने लिखा भी है, 1950 की संधि Nepal की सर, सरकार के अनुरोध पर बार बार कहने पर हुई थी। वो कोई भारत सरकार ने नहीं कहा था कि ये संधि कीजिए।
हम्म।
बड़ी इंटरेस्टिंग बात है, इसकी भी हम व्याख्या नहीं कर पाए। और सभी लोगों ने, अभी विदेश मंत्री गई सुषमा जी, उसके पहले इंद्र कुमार गुजराल ने कहा था कि आप 1950 में जो भी परिवर्तन करना चाहें संधि में, भारत उसके लिए तैयार है। सुषमा जी ने कहा कि हम खुले मन से जिन संधियों पर भी आप बातचीत करना चाहते हैं, क्या उसमें परिवर्तन करना चाहते हैं, उसके लिए हम तैयार हैं।
हम्म।
ये जो विकास की कविता आज मोदी जी ने अपने भाषण में पढ़ी, जिसके बारे में अभी भूपेंद्र चौबे ने कहा, पुष्पेश जी ने जिक्र किया, तो वो कह रहे हैं कि साहब कविता नहीं, अब गद्य की जरूरत है, प्रोज आएगा। उनको ये नहीं पता है कि भारत की परंपरा में संस्कृत में कहा गया है गद्यम कवि नाम निकषा वदंती, prose is the litmus test of poetry, ये संस्कृत में कहा है, गद्यम कवि नाम निकषा वदंती।
hmm. जी।
तो इसलिए उस कविता का उत्स उस गद्य में, उस उस उपलब्धि में मिलेगा।
हम्म।
और मोदी जी ने सिर्फ वही बात नहीं की कि ऊर्जा की शक्ति बढ़ानी है, पंचेश्वर की प्रोजेक्ट पूरी होने से, वो प्रकल्प पूरा होने से पांच गुना बिजली Nepal में बढ़ जाएगी, उनका अपना उत्पादन बढ़ जाएगा, जो महत्वपूर्ण योगदान होगा।
हम्म। हम्म।
फिर उन्होंने छा, छात्रवृत्ति बढ़ाने की बात की, जितनी छात्रवृत्ति हम देते हैं उसको और बढ़ाएंगे। असल में कई बातें हैं जो मोदी जी नहीं कह पाए, जो मैं Nepal के प्रधानमंत्रियों से हमेशा, जो सब हमारे मित्र थे, उनसे कहता रहा, और मुनि साहब पुष्पेश जी उसको जानते हैं।
कि अगर वो दो तीन चीजें कर दें तो Nepal को इतनी ज्यादा विदेशी मुद्रा और विकास में इतना धन प्राप्त होगा, खाली पशुपतिनाथ मंदिर को तिरुपति की तरह साफ कर दें, लुम्बिनी को थोड़ा विकसित कर दें, अंतरराष्ट्रीय जिसको हम धार्मिक पर्यटन कहते हैं, रिलीजियस टूरिज्म, वो इतना ज्यादा बढ़ जाएगा Nepal में जिससे उनको उनकी राष्ट्रीय आय और विकास में बहुत मदद होगी।
हम्म। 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 इसीलिए इनफैक्ट उन्होंने
मोदी जी ने एक बहुत अच्छी बात कही कि किस तरह एक दशक में अगर ऊर्जा का उचित विकास हुआ तो भारत Nepal से पूंजी लेगा, Nepal भारत का अंधेरा दूर दूर करेगा।
जी। हम्म।
तो यह बहुत महत्वपूर्ण बात है।
ये अब बिल्कुल।
और देखिए एक और एक और बहुत महत्वपूर्ण बात मोदी जी ने कही, जो संविधान पर लगातार जोर दिया कि आने वाली पीढ़ियां, उन्होंने अनुरोध किया संविधान कैसा बनेगा, क्या होगा, ये दिशा तय करना आपका काम है, इस संविधान सभा का काम है।
हम्म। हम्म।
और उस संविधान पर जोर देकर।
आज के बोझ से जो है संविधान दब न जाए। त्रिपाठी जी बिल्कुल कई बातें कही, लेकिन एम्बेसडर राजन, आपको लगता है कि ये जिन बातों का जिक्र किया कि अगर वो विकास की बात कर रहे हैं, प्रगति की बात कर रहे हैं, इनसे जो एक तरीके से जो एरेंट्स रहे हैं भारत और Nepal के रिश्तों में, जो कांटे की तरह कभी कभी चुभते रहे हैं, जिनके वहां जिन्हें वहां की जो अल्ट्रा राइट पार्टियां, अल्ट्रा नेशनलिस्ट पार्टियां जिन्हें इस्तेमाल करती रही हैं, क्या उनका सोल्यूशन विकास और प्रगति की बातें ही हैं?
देखिए, पहले तो मेरे ख्याल से Nepal का जो साइके है वो समझना होगा। और मेरे ख्याल से पिछले साठ सत्तर साल से प्रॉब्लम यही रहा है कि भारत में एक, एक छोटा सा कमी था कि वो Nepal का साइके को समझ नहीं पाया या मैनेज नहीं कर पाया। Nepal एक छोटा सा मुल्क है, लैंडलॉक्ड है, वल्नरेबल है, और वो यही चाहता है कि 1950 संधि के बारे में बात करते हैं। वो ये चाहते हैं कि इस संधि में जो क्लॉजेज हैं जिसका एक तरीके से उनके सेल्फ रिस्पेक्ट पे इम्पैक्ट होता है, जैसे कि वो भारत को कंसल्ट करना चाहिए, उनको कंसल्ट करना चाहिए हथियार के इंपोर्ट के बारे में या फॉरेन पॉलिसी इश्यूज़ के बारे में, तो वो कह रहे हैं कि उस क्लॉजेस को निकाल के एक नया संधि बनाए जो आज के ज़माने में रेलेवेंट रहे, जिससे कि भारत को, भारत के जो सिक्योरिटी कंसर्न्स हैं उसका पूरा, पूरे तरीके से एड्रेस किया जाए।
हम्म। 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 लेकिन
और मेरे ख्याल से ये जिस तरीके से मोदी जी ने आज भाषण दिया है, उससे ऐसा लगता है कि पहले बार ऐसा हुआ है कि एक प्रधानमंत्री, भारत का एक प्रधानमंत्री है जो पूरे तरीके से Nepal का साइके समझने की कोशिश की है और एड्रेस किया है उन्होंने।
हम्म। हम्म। लेकिन सर, इसी साइकिल को काफी सारे ऐसे लोग हैं, ललित मान सिंह जी, वो भी जब विदेश सचिव थे उन्होंने भी जाकर उस वक्त भी इस संधि को रिव्यू करने की बात हुई थी। उनका कहना है कि Nepal का एक धड़ा जो है इसे एक लाइटनिंग रॉड के तौर पर इस्तेमाल करता है कि भाई आप करना क्या चाहते हैं इस ट्रीटी के साथ आपको नहीं पता, लेकिन इस मुद्दे को आप उछालना चाहते हैं।
नहीं स्मिता, इसमें एक बार बात और भी है।
हम्म।
ललित मानसिंह जी के प्रति पूरे आदर सद्भाव के साथ, और इसके पहले भी बात कई बार कही जा चुकी है, कि इसकी विश्वसनीयता क्या है।
हम्म। हम्म।
जब नरेंद्र मोदी इस बात को कहते हैं और सुषमा जी इस बात को कहती है, तो Nepal की जनता ये समझती है अच्छी तरह आज कि उनकी बात पर भरोसा किया जा सकता है।
नहीं, मैं समझने की कोशिश कर रही हूँ क्योंकि भूटान के साथ भी एक स्थित ट्रीटी थी, उसमें भूटान को जब दिक्कत हुई उसे संशोधित किया, उसके बाद मामला ठीक हो गया।
बिल्कुल हो गया।
जी नहीं देखिए, नहीं देखिए, भूटान और
यहां पर ये जो शिकायतें हैं इतने सालों से चली आ रही हैं।
तो हम लोगों को इनिशिएटिव लेना चाहिए मेरे ख्याल से इसमें।
जी।
भूटान और Nepal में एक और अंतर है। यदि आप देखें जिस तरह हम बार बार भारत की विविधता का जिक्र करते हैं, Nepal भी बहुलवादी देश है।
हम्म।
वहाँ सब गोरखा नहीं है, वहाँ तमांग है, मगर है, राई है, लिम्बू है, लेप्चा है, भुटिया है, शेरपा है, आदि आदि।
हम्म। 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 बहुत डाइवर्स है, हाँ बिल्कुल।
आपको मैं क्या समझाऊं, और मधेसी हैं। मगर मुझे लगता है कि आज पहली बार मैं ये जोड़ना चाहूँगा कि मोदी का नेपाली संविधान सभा को दिया गया, संसद को दिया भाषण नेपाली दर्पण में भारत को अपना अक्स देखने को मजबूर करता है।
हम्म। हम्म।
जब वो कहते हैं बार बार संविधान पे जोर दिया, तो वो ये भी एक संदेश भारत में भेज रहे हैं कि मैं संविधान का कितना आदर करता हूं।
हम्म।
जब वो नेपालियों से कहते हैं कि संविधान की सीमा के भीतर क्या कुछ किया जा सकता है, तो मोदी संविधान की सीमा के भीतर क्या कुछ यहाँ कर सकते हैं वो है।
हम्म।
जब वो कहते हैं कि इस गुलदस्ते में एक एक फूल की महक है, तो वो बात यहाँ भी लागू होती है।
हम्म। हम्म।
तो मुझे लगता है कहीं ना कहीं सास को कहना बहू को सुनाना वाली परंपरा में ये भाषण पूरे दक्षिण एशियाई संदर्भ में बांग्लादेश, Nepal, पाकिस्तान भी बहुलवादी देश है एक अर्थ से, तो और संविधान की सत्ता की महत्ता वहां भी है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो मुझे लगता है ये बहुत सारगर्भित भाषण था।
हम्म। बात कर रहे हैं हम भारत और उसके पड़ोसी मुल्क Nepal के संबंधों की, जिसे आज कहीं ना कहीं एक नई दिशा दी है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने। जिस तरीके से पहले प्रधानमंत्री बने वहां की संविधान सभा या संसद को संबोधित करने वाले, और इसी विषय पर उनके हिट फॉर्मूले पर जो हाईवेज, हाईवेज और ट्रांसवेज की बात की उन्होंने संसद में, हमारे साथ खास मेहमान मौजूद हैं अपनी राय के साथ। Nepal में ही भारत के राजदूत रहे एम्बेसडर राजन स्टूडियो में मौजूद हैं, पुष्पेश जी मेरे साथ हैं, बीजेपी के संबित पात्रा और साथ ही साथ अब कांग्रेस के मीम अफजल साहब भी हमारे साथ जुड़ चुके हैं, प्रोफेसर एस डी मुनि जो Nepal को बेहद नजदीकी से समझते हैं। संबित, अगर पहले आपसे मैं पूछ सकूं, एक बड़ा धड़ा उनको बहुत चिंता इस बात की भी थी कि भाई आपके खुद बीजेपी के अंदर कुछ ऐसे सेक्शंस हैं जो अभी भी चाहेंगे कि राजशाही की बात की जाए, हिंदू राष्ट्र की बात की जाए। इन एलिमेंट्स को लेकर आपको लगता है जो भी चिंताएं हैं उसे नरेंद्र मोदी एड्रेस कर पा रहे हैं?
देखिए, मुझे लगता है बीजेपी में ऐसा कोई धड़ा नहीं है जो चाहता है कि Nepal में किसी प्रकार की जो है दखलंदाजी हमारी हो। ये एक मिसकंसेप्शन है। मगर बाई एंड लार्ज आप देखिएगा तो जहां तक Nepal की डिप्लोमेसी का सवाल है, एक मिसकंसेप्शन Nepal में भी है कि कहीं ना कहीं हिंदुस्तान की जो सरकारें रही है वो दखलंदाज देती रही है उनके प्रोसेस में।
हम्म।
ये मिसकंसेप्शन है। और कहीं ना कहीं हिंदुस्तान की जो सरकारें रही हैं वो डिप्लोमेटिकली इस परसेप्शन को दूर करने की कोशिश नहीं की थी।
हम्म।
इसलिए मुझे अच्छा लगा जब इस बार सुषमा स्वराज जी गई और उन्होंने अपने स्टेटमेंट में, ओपनिंग स्टेटमेंट में कहा कि we have no favourites in Nepal, हमारे लिए कोई करीबी नहीं है, सब बराबर हैं।
हम्म।
तो ये कंसेप्शन क्लियर होना बहुत आवश्यक था, क्योंकि Nepal में मोनार्की को लगता था कि हम नज़दीक हैं, तो democratically elected parliamentary system government को लगता था कि हम शायद उनके करीबी हैं।
हम्म।
तो इससे काफ़ी मिस मिसपरसेप्शन होता था, कंसेप्शन खराब होते थे और एक द्वंद्व का सिचुएशन होता था। तो ट्विन पिलर थ्योरी हम कहते थे कि दोनों को थोड़ा यहाँ भी सपोर्ट करना, वहां भी सपोर्ट करना।
हम्म।
आज नरेंद्र मोदी जी ने अपने स्पीच में जिस प्रकार से फेडरल स्ट्रक्चर के विषय में कहा कि संघीय ढांचा के आधार पर हम चाहते हैं कि आप आगे बढ़े, स्वाभाविक रूप से किसी प्रकार की जो परसेप्शंस की हम बात कर रहे हैं, चाहे वो हिंदू राष्ट्र का हो, चाहे वो मोनार्की को सपोर्ट करने की बात हो, इसको बिल्कुल खारिज कर दिया।
हम्म। ये पूरी तरीके से क्या खारिज हो चुका है ये एसडी मुनि साहब, आपको लगता है जिन परसेप्शंस की हम बात करें, जिन आशंकाओं की बात कर रहे हैं? प्रोफेसर मुनि के पास हम वापस लौटने की कोशिश करेंगे, लेकिन मीम अफजल साहब, अब आप कैसे देखते हैं, आपको लगता है कि एक जो मौका था यूपीए सरकार के पास 10 सालों तक, उसको आप लोग यूटिलाइज नहीं कर सके, उस खोए हुए वक्त को, जो वक्त जाया हुआ है कम से कम, उसे अब मेकअप किया है अब मौजूदा प्रधानमंत्री ने?
देखिए स्मिता जी, मैं आपको सबसे पहले तो ये कहूँ कि सत्रह साल के बाद बहुत सत्रह साल के बाद ये दौरा हुआ है और मोदी जी ने अगर आज पार्लियामेंट में उस अंदाज की तकरीर ना की होती जैसी वो अपने इलेक्शन के ज़माने में करते थे यहाँ दिल्ली में या हिंदुस्तान में, तो शायद बहस का मौजू इतना वाइड ना होता और उसी तरह से एक तरीके से डिस्कशन चल रहा होता जैसा अमूमन बहुत से दूसरे विजिट्स पर होता है।
हम्म।
लेकिन चूंकि मोदी जी ने आज जो तकरीर की है वो बिल्कुल एक ऐसी तकरीर थी, मैं तो बल्कि ये कहूँगा कि खोए हुए मोदी जी मुझे Nepal में दिखाई दिए। तकरीरें बहुत करते थे वो और इस तरह की अवामी तकरीरें वो हमेशा करते रहे और अच्छी तकरीरें करते हैं, इसमें कोई शक नहीं।
हम्म।
बिल्कुल ऐसी ही तकरीर उन्होंने, इसमें कहीं मुझे कोई दूर दूर तक ऐसा नहीं लगा कि इसमें कोई डिप्लोमेसी के जो उसूल हैं उनको सामने रख करके कुछ बातचीत की गई। एक जज्बाती अंदाज से उनका कुछ जज्बाती रिश्ता मुझे लगा कि Nepal के साथ है और वो हो सकता है किसी का भी, और उस जज्बे के तहत
लेकिन क्या जज्बात की ही कमी सबसे ज्यादा खल नहीं रही थी इन रिश्तों में इतने सालों से? मीम अफजल साहब, आप खुद राजनयिक रहे हैं, क्या जज्बात की कमी सबसे ज्यादा खल नहीं रही थी इन रिश्तों में इतने सालों से?
नहीं। देखिए, मैं आपको कहूं स्मिता जी कि डिप्लोमेसी में जज्बात का कोई दखल नहीं होता है। डिप्लोमेसी डिप्लोमेसी होती है, उसको करने का तरीका बिल्कुल अलग होता है। जज्बात के साथ बहुत से आपको मैं याद दिला दूं, आई के गुजराल साहब का ताल्लुक चूंकि मौजूदा पाकिस्तान और पुराने पंजाब से था, इसलिए जब वो पाकिस्तान गए थे वो भी इसी तरह की बड़ी जज्बाती बातें करते थे, लेकिन नतीजा फिर भी सिफर रहा।
हम्म।
तो मैं आपको ये कहना चाहूंगा कि आज की मोदी जी की तकरीर में एक जज्बाती दखल अंदाजी थी, इसलिए जाहिर है उस तकरीर को वहां लोगों ने बहुत पसंद किया होगा, उम्मीदें भी बंधी होंगी, लेकिन शकूक और शुबहात जो हैं वो भी कुछ कम नहीं है हमको लेकर के Nepal के अंदर और Nepal को लेकर के हमारे अंदर।
हम्म।
मैं उसका जिक्र इस वक्त नहीं करना चाहूंगा क्योंकि विदेश नीति के बारे में मेरी राय ये है कि हमको देश की जो
आप कह रहे हैं मी, मी, मीम साहब, आपके पास वापस लौटूंगी मैं। मीम साहब आपके पास वापस लौटूंगी, दूसरे पैनलिस्ट भी है, चाहूंगी थोड़ा सा अगर आप आंसर क्रिस्प रखें।
जी।
संबित, आपको लगता है जो बातें कह रहे हैं मीम अफजल साहब कि ये
देखिए, मीम अफजल साहब मेरे बड़े भाई हैं, पूर्व राजनयिक हैं, सबसे बड़ा विषय है, और पूर्व एम्बेसडर इन विषयों को ज़्यादा बारीकी से समझ सकता है। स्वाभाविक रूप से उनको समझना चाहिए। ये पार्टी का विषय नहीं है, वो हमारे देश के प्रधानमंत्री गए हैं, कोई भारतीय जनता पार्टी के प्रधानमंत्री नहीं गए हैं। चाइना और इंडिया के बीच में Nepal एक बफर स्टेट है। अब देखिए, एक बफर है, वो बहुत महत्वपूर्ण स्टेट है, वहां जज्बात की आवश्यकता है। जैसे अभी पुष्पेश साहब ने कहा कि रोकड़े तो बहुत दिए गए हैं, पैसे तो इससे पहले भी दिए गए हैं, मगर पैसे देने के बावजूद भी आज चाइना का दखलंदाजी तमाम जो हमारे नेबर्स हैं, केवल मैं Nepal नहीं कह रहा हूं, और बहुत दुख का विषय है कि हिंदुस्तान आज ऐसा एक वर्ल्ड का लार्जेस्ट डेमोक्रेसी है जिसके अपने संबंध जो आपके आसपास के देश के साथ है लगभग किसी के साथ ठीक नहीं है। आप अगर सुधारेंगे नहीं, सत्रह वर्षों तक, तेईस वर्षों तक जेसी नहीं होता है, सत्रह वर्षों तक कोई भी प्रधानमंत्री Nepal नहीं जाता है, स्वाभाविक रूप से आप अगर जज्बाती नहीं होंगे तो किस प्रकार से इस विषय को कंट्रोल करेंगे?
पुष्पेश पंत जी, आप क्या कहेंगे?
मैं पूरी तरह से इत्तेफाक करता हूँ संबित के साथ। तो मुझे लगता है कि एम्बेसडर राजन भी इससे इत्तेफाक करेंगे।
हम्म
त्रिपाठी जी तो कर ही रहे थे, मुनि साहब अंशतः पूरी तरह कर रहे थे। मुझे लगता है मीम साहब से आज इत्तेफाक करना इस मामले में बड़ा मुश्किल है कि ढूंढ खोज कर कोई मीन मेख निकालने का अगर सवाल हो भाषण में तो आप कहिए जज्बाती दखलंदाजी थी, वरना मेरे ख्याल में ज़रूरत जज्बाती होने की Nepal के मामले में, पाकिस्तान के मामले में, बांग्लादेश के मामले में और श्रीलंका के मामले में भी है।
हम्म हम्म हम्म। अब ऐसा राजन, अभी तक यूपीए सरकार के वक्त में हमने देखा भाई श्रीलंका बांग्लादेश में आपकी जो गठबंधन की राजनीति उसकी मजबूरियां थी, कहीं ममता बनर्जी इंटरफेयर कर रही थी, कहीं जयललिता इंटरफेयर कर रही थी।
जी।
Nepal के साथ में कौन सी मजबूरियां थी कि सरकार जो है कहीं पीछे रही?
नहीं नहीं नहीं, Nepal में, Nepal के साथ ऐसी कोई मजबूरियाँ नहीं थी। उस दिन मैं सुन रहा था कि सलमान खुर्शीद जी कह रहे थे कि Nepal में पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी था कई साल के लिए, इसलिए हम हमारे प्रधानमंत्री नहीं जा सके। लेकिन जब गुजराल साहब गए थे वहाँ पे, तीन चार सरकार बदले थे Nepal में, यहाँ पे भी सरकार बदल रहे थे, लेकिन गुजराल साहब प्रधानमंत्री बने।
हम्म
मैं उनसे बात किया तो मैं राजदूत था उस समय में, मैंने उनसे एक, एक जब रिक्वेस्ट किया उन्होंने इमीडिएटली वो मान गए कि अब जाना चाहिए।
हम्म
तो ये कोई कारण नहीं है, इसके लिए कोई एक्सक्यूज़ नहीं है कि यूपीए सरकार से प्रधानमंत्री नहीं जा सके।
हम्म चलिए मीम साहब,
मुझे एक सेकंड का वक्त, छोटा सा बहुत विषय है। देखिए, अभी सुषमा जी गई थी, एक बहुत बड़ा आर्टिकल आया था द हिंदू में, मैं याद दिला दूं क्या लिखा था कि जब सलमान खुर्शीद जाते थे तो वो प्रोटोकॉल नहीं फॉलो करते थे, जितने पूर्व प्रधानमंत्री इत्यादि होते थे उनको कहते थे मेरे होटल में आके मुझसे मिल लो, और इससे बड़ा खराब मैसेज जाता था।
हम्म हम्म हम्म
सुषमा जी गई तो जितने पूर्व राजनयिक होते थे प्रधानमंत्री इत्यादि उनके पास वो गई, तो ये मैसेज कितना बड़ा गया। अब देखिए, बहुत छोटी छोटी चीजें होती है, आप इसको जज्बात और इमोशंस कह के छोड़ नहीं सकते हैं।
लेकिन ये ऐसा एक मोमेंट, हालांकि एक क्षण आप लोगों की सरकार में जरूर देखा था मीम अफजल साहब, जब प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह खुद गए थे जीपी कोइराला साहब को रिसीव करने एयरपोर्ट में, लेकिन उसके बाद जो है ऐसा लगा कि Nepal फॉरेन पॉलिसी एजेंडा में कहीं था ही नहीं। आप आज की नरेंद्र मोदी जी की स्पीच डाइसेक्ट ना करें, लेकिन ये बता दें कि आपकी सरकार की मजबूरियां क्या थी। कोई गठबंधन दल का सीधे सीधे Nepal पर तो हस्तक्षेप नहीं था।
देखिए, यहाँ बहुत ही संक्षेप में मैं ज़्यादा कुछ ना बोलते हुए मैं यही कहूँगा कि हमारे पूर्व Nepal के जो एम्बेसडर रहे हैं वो मेरे ख्याल है मजबूरियों को हमसे भी ज़्यादा जानते होंगे। मुझे उसकी बहुत ज़्यादा जानकारी नहीं है कुछ एक दो विषयों को लेकर के, लेकिन हालात इसमें सही है। सलमान खुर्शीद साहब ने जो बात कही वो भी एक, एक वजह रही है कि Nepal के अंदर हालात जिस तरह के थे उसके अंदर हम लोगों को बहुत ज़्यादा अपने संबंधों को, दूसरी बात यह है कि Nepal में हमारे खिलाफ एक माहौल बनाया गया और कई पॉलिटिकल पार्टीज ने वहाँ बनाया, खासतौर पर माओइस्ट ने उस ज़माने में दिया कि जैसे भारत जो है उसको एक्सप्लॉइट कर रहा है, बहुत ही ज़्यादा हमारे खिलाफ नेगेटिव प्रोपेगेंडा होता रहा।
हम्म।
और दूसरी बात यह कि मैं नरेंद्र मोदी जी की तकरीर को मैंने गलत नहीं कहा, लेकिन मैंने ये कहा है कि उनकी तकरीर जो थी एक अवामी तकरीर थी, डिप्लोमेसी से हटकर थी, उसका फायदा भी हो सकता है, नुकसान कोई मुझे ऐसा नहीं लगता कि कोई नुकसान वाली बात मैंने कही है, मैंने ऐसा कुछ नहीं कहा।
जी। शायद ए, ए, एक जो फायदा, एक जो फायदा नजर आ रहा था।
मैंने सिर्फ इतना याद दिलाया कि नरेंद्र मोदी जी को जो भारत के अंदर लगता था खो गए हैं, वो मुझे आज वापस आते हुए नजर आए, मुझे वहां पे पाए गए कि वो कम से कम Nepal में उनकी वो उसी तरह की तकरीर सामने आई।
चलिए मीम साहब, मैं समझ रही हूं आपका इशारा किस ओर है। तो Nepal के लिए जिस HIT Formula का जिक्र किया है नरेंद्र मोदी ने, आखिर उनका फॉर्मूला कितना HIT नजर आ रहा है, इसी पर हम चर्चा कर रहे हैं इस खास कार्यक्रम में। एम्बेसडर राजन, अब एक सवाल जो और, क्योंकि बतौर एक नेपाली मैंने खुद देखा है कि अपने जो रिश्तेदार हैं या Nepal के लोग हैं, एक दुविधा बनी रहती है कि Nepal अगर उनके मामलों में दखल अंदाजी दे तो दिक्कत है, दखल अंदाजी ना दे तो दिक्कत है। एक लाइन आखिर कहाँ खींचे? क्या वो लाइन खींचने में आपको लगता है एक एश्योरेंस देने में भी कामयाब रहे नरेंद्र मोदी?
मेरे ख्याल से मोदी साहब ने बड़े क्लियर तरीके से एक फ्रेमवर्क डिफाइन कर लिया है कि हम आपके इंटरनल अफेयर्स में बिल्कुल इंटरफेयर करना नहीं चाहते हैं, हम आपको जितना आप चाहते हैं उतना सहयोग करेंगे और ये प्रायोरिटी सेक्टर्स है।
मतलब हाईवे इंफॉर्मेशन ट्रांसमिशन तक ही हम सीमित रहे।
आ, अब मेरे ख्याल से I think the ball is in Nepal's court.
हम्म।
वो आपस में सारे जो मेजर पॉलिटिकल पार्टीज़ है वो साथ में मेरे ख्याल से उनको कंसेंसस बनाना होगा कि क्या चाहते हैं भारत से, और ख़ास तौर के वाटर रिसोर्सेज और टूरिज्म, ये दो Nepal में यही दो सेक्टर्स हैं जिसमें मेरे ख्याल से यदि भारत के सहयोग से आगे बढ़ सकेंगे तो Nepal में काफ़ी प्रगति हो सकता है।
हम्म। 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 जिस कंसेंसस का जिक्र करें एम्बेसडर Rajan,
Now consensus का मैं एक ही चीज़ कहूँगा कि जैसे महाकाली संधि जब हम लोगों ने नेगोशिएट किया था, एक पार्टी के साथ नेगोशिएट किया, उसके बाद दूसरे पार्टी सरकार में आया, उनके साथ हमने साइन किया, तीसरे पार्टी के साथ रेटिफाई रेटिफिकेशन हुआ, two thirds parliament majority parliament, और चौथे पार्टी जब पा, पा, चौथा पार्टी जब पावर में था, गुजराल साहब जब जब वहाँ पे गए काठमांडू में, तब इंस्ट्रूमेंट्स ऑफ रेटिफिकेशन के एक्सचेंज हुए थे।
हम्म। हम्म।
तो ये मेरे ख्याल से एक तरीके से एक अच्छा एक्सपीरियंस रहा है।
हम्म।
Nepal के साथ यदि आप कुछ करना चाहते हैं तो पहले Nepal में एक कंसेंसस बनवाना चाहिए, very quietly in a very subtle way.
हम्म। हम्म।
उसके बाद ये Nepal जो चाहता है वो भारत खुल पूरे दिल से देना चाहिए।
लेकिन खुद Nepal के अंदर के अगर हम हालात देखें, महाकाली संधि को लेकर भी आवाजें उठती रहती हैं, विवाद खड़े होते रहते हैं, और पहाड़ी क्षेत्र, तराई, मधेश, इनके कंसेंसस बिल्डिंग कितना मुश्किल होगा।
नहीं मगर देखिए स्मिता, नहीं मगर स्मित, स्मिता ये कष्ट तो भारत के साथ भी है ना। अनेक भारत हैं और अनेक Nepal है, पहाड़ी Nepal है, मधेसी Nepal है, पूर्वी Nepal है, पश्चिमी Nepal है।
हम्म।
जहाँ से मैं आता हूँ पश्चिमी Nepal महाकाली अंचल से जुड़ा हुआ इलाका है।
हम्म।
तो मुझे लगता है उनकी समस्याएं क्षेत्रीय विकास की असंतुलन की अलग हैं, मगर ये राष्ट्रीय सहमति बनाने का काम, जैसा मिस्टर राजन ने कहा कि अब गेंद Nepal के पाले में है, वो कहकर आ गए हैं और दो चीज़ों में उन्होंने समझौता नहीं किया है।
हम्म। हम्म। हम्म।
जैसा संपित ने कुछ देर पहले कहा, ये भ्रांति हमेशा के लिए दूर हो गई कि हिंदू राजशाही वहाँ पुनर्स्थापित करने में नरेंद्र मोदी की कोई रुचि है।
हम्म। हम्म।
उन्होंने संघीय, गणराज्य, जनतंत्र तीनों पर जोर दिया है, संविधान पर जोर दिया है, और उन्होंने पानी और जवानी का जब जिक्र किया तो मैं तो बड़ा हुलसा कि पहाड़ का नारा है, पहाड़ की पानी पहाड़ का जवानी कभी हमारे काम नहीं आता।
हम्म। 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 हम्म।
तो उन्होंने पहाड़ और मधेश के बीच में, पूरब और पश्चिम के बीच में, इंफ्रास्ट्रक्चर, जल ऊर्जा के बीच में, और इस बारे में भी शक की कोई गुंजाइश नहीं छोड़ी कि Nepal के साधनों का मुफ्त में उपयोग करने की इच्छा भारत की नहीं।
हम्म। हम्म। मतलब आप, आप कह रहे हैं कि भ्रांति नहीं होनी चाहिए। मीम अफजल साहब, आपसे मैं बतौर एक राजनयिक जानना चाहूंगी। मुझे पता है कि आप कांग्रेस के बिहाफ पर बोल रहे हैं, लेकिन बतौर एक राजनयिक आपको लगता है कि ये सही बात है, एक सही दिशा है एक तरीके से जो अपने पड़ोस में अब पूरा ध्यान दिया जा रहा है। पहले नरेंद्र मोदी भूटान जाते हैं, सुषमा स्वराज बांग्लादेश जाती हैं, मनमोहन सिंह जी ने यूरोप में अमेरिका के साथ रिश्तों को उन्होंने जरूर सुधारा, न्यूक्लियर डील की बात की, लेकिन पड़ोस में अगर आप स्ट्रांग होंगे, एशिया में अगर आप स्ट्रांग प्लेयर होंगे, तो पूरी दुनिया आपको और ज्यादा रिस्पेक्ट करेगी। ये आपको सही दिशा नजर आ रहा है?
देखिए, मेरा ये मानना है कि बहुत बड़ा चैलेंज है और अगर मोदी जी इसको कर पाते हैं तो बहुत अच्छी बात है और मैं, हमारी तो नेक ख्वाहिशात उनके साथ होंगी, उनकी सरकार के साथ होंगी, लेकिन राजन जी ने अभी एक बात कही बड़ी अहम और उससे पुष्पेश जी ने भी थोड़ा बहुत उससे एग्री किया कि इसका काफ़ी बड़ा दारोमदार खुद Nepal के अंदरूनी हालात पर हैं।
हम्म। हम्म।
देखिए, पाँच साल से वहाँ कॉन्स्टिट्यूशन नहीं बन सका है और वहाँ पर बार बार जो है बात की जा रही है। आज नरेंद्र मोदी जी ने अपनी तकरीर के अंदर ये बात कही और एक वाज़ेह उन्होंने मैसेज दिए देने की कोशिश की है। लेकिन मेरा ये मानना है कि अभी जैसे प्रधानमंत्री जी ने दस हज़ार करोड़ नेपाली रुपए का जो ऐलान किया है, जो तकरीबन उन्होंने खुद ही बताया कि एक बिलियन डॉलर के करीब है, ये सॉफ्ट क्रेडिट लाइन जो उन्होंने अनाउंस की है, इसका भी एक बड़ा इंपॉर्टेंट, देखिए इस देश के अंदर क्या पोजीशन है वो मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है, और उसमें Nepal जैसे एक पड़ोसी देश, छोटे देश को इतनी बड़ी रकम का ऐलान करना अपने आप में एक बहुत बड़ा चैलेंज है।
हम्म। हम्म।
और ये सॉफ्ट क्रेडिट लाइन जो दी जाती है, इसका मतलब ये नहीं है कि एक ही दम आपने पैसा दे दिया है। ये तो जाहिर है हम लोगों से वो इक्विपमेंट और दुनिया जहान की चीज़ खरीदेंगे और उसी के अंदर वो पैसा जो है एडजस्ट होगा।
चलिए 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 मीम साहब, यहाँ पर मीम साहब, वक्त की कमी है, अब आखिरी कमेंट संबित आपसे लेना चाहूंगी।
आ, इसकी गलत तरीका है।
मीम साहब सर जिस बात का इशारा कर रहे थे, नहीं कैंपेन के वक्त में भी मोदी जी ने बहुत वादे किए थे, लेकिन जब सरकार चलाने लगे हकीकत कुछ अलग नजर आए कि भाई प्राइस कंट्रोल आप इमीडिएटली नहीं कर सकते।
मैं मैं उसी पे आता हूं।
वैसे ही Nepal में सपने आज सारे सही वाले दिखाए हैं, सपनों को डिलीवर करेंगे।
देखिए, मैं एक बात तक कह दूं, फिर से कह दूं at the cost of repetition कि मीम साहब, मोदी जी मेरे और आपके नहीं हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री हैं, तो इसको एक वाइड रूप पे इलेक्शन से बाहर आए हम। एक बहुत महत्वपूर्ण मुद्दे पे एंड करूंगा। आप देखिए, अभी एक, किसी अखबार में बहुत अच्छा आर्टिकल लिखा था चाइना के एम्बेसडर ने, जो इंडिया में है, वी वी ने, उन्होंने कहा है इंडिया, चाइना और Nepal को लेकर कि trans Himalayan economic growth region, और यहां जो ध्यान देने वाला विषय है कि इस ग्रोथ रीजन को अब डेवलप कौन करेगा, the double engine of China and India.
हम्म। हम्म। हम्म।
अब देखिए, चाइना की नजर पूरी तरह से Nepal पे है, वो अपने रकम दिए जा रहा है, हाईवेज पे हाईवेज, रेलवे लाइंस बनाए जा रहा है, श्रीलंका में पोर्ट बना रहा है, आपके पूरे नॉर्थ वेस्ट पे वो नजर रख रहा है पाकिस्तान।
हम्म।
तो स्वाभाविक रूप से जिसको ये एक बिलियन डॉलर कह रहे हैं और कहीं ना कहीं इशारों इशारों में वो कह रहे हैं कि इतना पैसा देश से लेके आप वहां नहीं,
संबित,
कम रकम है।
आवश्यक है आपको देश बचाना है तो
बिल्कुल वक्त की कमी है, सपनों, सपने जो दिखाए हैं डिलीवर करेंगे, हाँ या ना?
कोरे कागज में अगर पोएट्री लिखा गया है तो कम से कम कोरे कागज में आरंभ तो किया गया है, श्री गणेश हुआ है आज, ये आगे चलेगा।
चलिए, और आज इस, इस वादे के कई विटनेस भी हैं, बहुत अहम विटनेस है जो Nepal को बखूबी समझते हैं, जानते हैं। फिलहाल निश्चित रूप से सबकी निगाहें बनी रहेंगी कि जो एक अच्छे शुरुआत की है नरेंद्र मोदी ने, HIT Formula दिया है, फिलहाल वो HIT जरूर नजर आ रहा है, लेकिन ये डिपेंड करेगा कि आखिर किस हद तक वो डिलीवर करते हैं, तब जाके वो सुपर HIT बन पाएगा। मीम अफजल साहब, संबित पात्रा, साथ ही साथ एम्बेसडर राजन पुष्पेश पंत जी, बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का हमारे साथ जुड़ने के लिए, और अगर आप भी हमारे साथ इस खास कार्यक्रम में जुड़े, बहुत शुक्रिया, नमस्कार।